लेकिन वहां भी आज 2013 से संस्कृत का सिप्षक नहीं है जो बिहार का एक जाना माना विद्याले है तो और जो ग्रामरी छेत्रों के विद्याले हैं वहां तो इस बात को सुचना भी नागवार कुज अरता है कि वह संस्कृत क्या लड़के जानते ने कि संस्कृत असलेवस क् जिस विद्यार्थी का हिंदी अच्छा होता है उसकी अंग्रेजी भी अच्छी होती है अगर आप हिंदी के बारे में नहीं सुचेंगे तो आपको कोई भी विशय नहीं आने वाला है लेकिन 90% लोग संस्कृत को महत्पु नहीं दे पाते हैं बालेकाल से नमस्कार आज मेरे सत्मवजूद है अंग्रेजी के परख्याद सिख्छक साहु जनपलच्टू उच बिद्ध्याले के अंग्रेजी सिख्छक मनिस कुमार सुकला थे सर मेरी इस चैनल में धन्यवाद कि आपने मुझे अपने इस चैनल में आमंतित किया और विशेश रूप से परिक्षार्थियों के लिए क्योंकि मैट्रिक की परिक्षा सामने दो हजार तेईस से निश्चित है उनके लिए मेरा विशेश संदेश होगा कि वे लोग शाकारात्मक रहें और जो परिक्षा फोबिया है उसको बिल्कुल अपने पास नहीं आने दे प्रतेक विद्यार्थि के जीवन में परिक्षा का बहुत महत्व है इसके जिमिवार कौन है देखिए जहां तक हिंदी के च्छन का प्रश्ण है वैसे तो मैं अंग्रेली का सिक्षब हूँ लेकि कि इस बिहार प्रदेश में जिस विद्यार्थी को हिंदी नहीं आएगी मैं दावे के साथ कह रहा हूं मेरा जो सैक्षिन्क अनभव है मैं तेरह पांच दो हजार चार से लगातार साहु जैनकुष्प अनग्रेजी विशय को प्रदा रहा हूं लेकिन मैंने फिल किया है कि जिस विद्यार्थी का हिंदी अच्छा होता है उसकी अंग्रेजी भी अच्छी होती है अगर आप हिंदी के बारे में नहीं सुचेंगे तो आपको कोई भी विशय नहीं आने वाला है एक और सवाल है सर कि देव भासा संस्कृत भी बिलूप्त हो रही है कहीं नहीं जहां देखिए विद्याले में अब टीचर ही नहीं है संस्कृत के कि इसके इसपे आप क्या कहीं गर्ण चेत्जिय देखिए मैं एक बात अगर शर्व ठंसे कह दूं तो इसके से बहुत लोग को नराज़गी हो जाएगी कि कि सिख्षक हो करके और सरकार के उपर दोशार ओपर कर रहा है हमां मैं सरकार के दोशार ओपर नहीं कर रहा मैं एक सत्य बात मैंने जो अनभूती किया है आज इसमें सरकार ही केवल दोशी नहीं है सबसे बड़ा दोशी जो वर्ग है और बाव कि इसको अन्थ्यान न लेंगे कि मैं उनको दोशारों पर कर रहा हूं लेकिन नब्य पर्शंट लोग संस्कृत को महत्पू नहीं दे पाते हैं बालेकाल से और जहां तक सिछक की बात है न मेरा अपना विद्याल है जो कि मैं दावे से कह रहा हूं कि बिहार में अगर से केंडी लेवल की कोई बात हो मात्मिक विद्याल है वर्ण टूर्टेन में कहीं न कहीं है लेकिन वहां भी आज दो हजार तेरह को संस्कित का सिछख makers नहीं लोड के साहु जैन में जो बिहार का एक जाना माना विद्याल है तो और जो ग्रामली छेत्रों के विद्याल है वहां तो इस यस देख रहे हैं सब जगह भी जो भी सरगारी टीचर है उनके बच्चे हैं जो परईवेटे स्कूल में पॉड़ रहे हैं तो इस पर क्या आप लोग सोच रहे हैं आप भी मताये सर देखिए नाव एजुकेशन इस एस्टेटर सिंबल फोर एवरी गार्जियन यह कहने में गार्जियन को बहुत सवक हो रहा है और वह गौरम अशूस करता है कि हमारा बेटा इस इलाके के नंबर वन कॉन्मेंट में पढ़ता है देखिए मैं भी एक गवर्मेंट टीचर हूं और अभी प्रश्ण किया कि आपनों के भच्चे भी निजी विद्यालियों में ही पढ़ते हैं तो मैंने बोला ना भी एक से एस्टेटर सिंबल वो कॉन्मेंट का जो सिच्चक है हम लोगे विद्यार्थी कॉन्मेंट में पढ़ते हैं और मेरी पढ़ाई हुई चीज को ही वो पढ़ते हैं उसको तुरों मोरोड़ के पढ़ा दिये हुए लेकिन मैंने बोला ने वहीं एस्टेटर सिंबल जो है वहां पर हमारा विद्यार्थी जो है गौर्मेंट विद्याले जो है तो थोड़ा पीछे हो जाते हैं जबकि हमारे अब्यवस्ता है माना कि कुछ किनी परिशिवों के सिफचक नहीं है लेकिन यह जो कॉन्वेंट के सिफचक है ना मैं कॉन्वेंट के सिफचक को भी तुसारों पढ़ने करता है उनका बहुत बहुत बाई योगदान है जान लीजिए लेकिन यहां पर अभिभावक थोड़ा ज्यादा सेंसिटिव हो जा और एक सवाल है कि बीपीएसी बीपीएसी के अलावेर परितियों की परिक्षाव में प्रस्न पत्र लगतार लीख हो रहे हैं तो इसमें क्या विचारे देखिए यह जो प्रश्न आप कर दिये ना यह प्रश्न पूर्णता प्रशासन का प्रश्न है जे दुनिया का कोई भ और इस तरह के क्वेस्चन आउट में उसकी सहभागिता उसका कौन से से लाव नहीं करेगा मैं हंडेट परशंट तो नहीं कह रहा हूं माना कि कि एकार पर्शंट लोग हो सकते हैं इन्वाल्भूं देखिए यह बहुत बड़ी बात है उपर से ही मान लिए कि बीपीएसी करें कराता है और विल्कुल एक सिस्टम है उसमें को कोई कुछ कि मुझे मानने यहां परिक्छा हमारा से सेंटर बनता है तो मेरे इतनी चाग जोवन विवस्था रहती है कि यहां सेली का कोई शवाल ही नहीं पैदा होता है लेकिन अभी दो घर्टे कि परिक्षा हुई नह पर जमा कराते हैं पर निकलता है तो यूमर आ जाता है कि पर आउट है तो इसमें किसको दो सी दें यह मैं समझ नहीं पा रहा हूं इस पर तो भाई गौर्वर्मेंट को थोड़ा एलोड रहना है कि पर आउट नहीं जो कि विद्यार्थी बहुत ही मनोवेक से इसकी तैयारी क होता है ना उसकी सारी तैयारी तो ध्वास हो ही जाती है उसका मुनोबर को भी टूरता है